Hello everyone, welcome back to my channel. So friends, चलिए हम Forced Marriage with Blind Prince का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। वांगजी की आंखों की रोशनी वापस आ गई थी। जब उसका काम पूरा हो गया तो उसने अपना हाथ हिलाया और गोचिन वहाँ से गायब हो गई। चमत्कारिक तौर पर अब वांगजी ठीक हो चुका था। उस टाइम में वांगजी सिर्फ विंग को ही देख पा रहा था और उसका वो लाल रिबन, और फिर अचानक से सब कुछ ब्लैक हो गया। वांगजी ने अपना सिर पकड़ लिया और वो विंग की तरफ जाने लगा, क्योंकि वो विंग से पूछना चाहता था कि क्या वो उसे याद है या फिर नहीं। वांगजी विंग के पीछे खड़ा हुआ था। विंग वांगजी को देखने लगा और बोला, लाना काका, यहाँ इतने सारे बनीज हैं, ये कितने क्यूट लग रहे हैं, क्या इन्हें हम अपने साथ लेकर चल सकते हैं? ये यहाँ पर कैसे सरवाइव करेंगे? यहाँ कितनी ज़्यादा ठंड है। वांगजी विंग के बगल में बैठ गया। वो उसे ऐसे देख रहा था जैसे कि वो उसे कुछ पूछना चाहता हो। विंग बोला, अरे काका, क्या आप मुझसे कुछ पूछना चाह रहे हो या कहना चाह रहे हो? वांगजी ने कहा, वोशियन, क्या तुम्हें याद है वो लड़का जिसने तुम्हें हेल्प करी थी उस दिन डॉग्स को भगाने में? वो लड़का जिसने कि वाइट रोब्स पहनी हुई थी। विंग बहुत कंफ्यूज्ड हो गया और वो वांगजी की ओर देखते हुए बोला, डॉग्स को भगाना, वाइट रोब्स जिस लड़के ने पहनी थी, आप, आप किसकी बात कर रहे हो? मुझे तो ऐसा कुछ भी याद नहीं है। थोड़ी देर के लिए वांगजी के एक्सप्रेशन चेंज हो गए, लेकिन उसने अपने आप को शांत कराया और कहा, कुछ नहीं, तुम्हें शायद याद नहीं है। विंग ने कहा, हाँ, मुझे तो ऐसा कुछ भी याद नहीं है, लेकिन आपने ऐसा क्यों पूछा? क्या आप? वांगजी ने कहा, नहीं, कुछ नहीं। विंग ने कहा, अच्छा ठीक है, क्या हम इन बनीज़ को अपने साथ ले सकते हैं ना? प्लीज़ बोलिए ना। विंग वांगजी की ओर अपनी पपी आइज़ के साथ देख रहा था, लेकिन तभी वो अचानक से अपनी ही बेवकूफ़ी पर हंसने लगा। वांगजी देख नहीं सकता था तो क्यों विंग उसकी तरफ ऐसे देख रहा था। उसने पल के लिए सोचा और फिर कहा, अच्छा ठीक है, अगर तुम चाहते हो तो हमें लेकर चल सकते हैं, लेकिन पैलेस में पेट्स अलाउड नहीं हैं, तुम्हें इन बनीज़ को इन, अ, जो पीछे पहाड़ हैं वहाँ पर रखना होगा। विंग बहुत खुश हो गया और बोला, ठीक है लाना काका, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप बेस्ट हो। ये कहकर विंग ने वांगजी के लिप्स पर किस कर लिया। उसके किस ने वांगजी को अपनी जगह पर बिल्कुल फ्रीज कर दिया। विंग भी शॉक्ड था जब उसने एहसास किया कि उसने क्या कर दिया। विंग बहुत ही ऑकवर्ड तरीके से वांगजी से दूर रहने लगा और फिर वो उन बनीज के साथ फिर से खेलने लगा। वांगजी ने अपने गाल को टच किया जिस पर विंग ने किस किया था और उसके फेस पर हल्की सी स्माइल आ गई। उस कोल्ड केव में अंधेरा छाने लगा था। वांगजी ने कुछ स्पेल्स को ट्राई किया लेकिन कोई भी काम नहीं कर रहा था। उसे नहीं पता था कि यहाँ से कैसे बाहर निकलना है। विंग को तो नींद आ रही थी। वो ज़बरदस्ती अपनी आंखें ओपन करने की कोशिश कर रहा था कि किसी तरह से वो सोए ना। वो सारे बनीस एक जगह इकट्ठा हो गए और नीचे एक साथ एक जगह पर होकर सो गए। विंग ने अपना सिर एक पत्थर की दीवार थी ना, उस पर रख लिया, लेकिन उसे बहुत अनकंफर्टेबल फील हो रहा था। तभी उसने वांगजी की ओर देखा, जिसकी आंखें क्लोज थीं। विंग उसे कुछ देर तक यूं ही देखता रहा। विंग ने भी फिर अपनी आंखें क्लोज कर ली और कुछ देर बाद वो सो गया। तभी अचानक से वांगजी की आंखें खुल गईं, जब उसे महसूस हुआ कि विंग ने उसके कंधे पर अपना सर रख लिया था। वांगजी ने उसे अपने कंधे पर सर रख के सोने दिया। वांगजी ने भी अपनी आंखें बंद कर लीं। उसे महसूस हो रहा था कि विंग अनकंफर्टेबल था, इसीलिए वो अपना सिर इधर उधर मूव कर रहा था। उसने कुछ पल के लिए सोचा और फिर विंग का सर अपनी गोद में रख लिया। विंग का फेस वांगजी के स्टमक की ओर था। उसने वांगजी की कमर को कसकर पकड़ लिया और फिर बहुत सुकून की नींद सो गया। वांगजी के फेस पर स्माइल आ गई। उसने फिर धीरे से विंग के सिर को बहुत प्यार से केयर्स करना शुरू कर दिया। विंग के हेयर्स बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और सिल्की थे। वांगजी को खुद नहीं पता कि वो कब विंग के हेयर्स को सहलाते सहलाते खुद सो गया। आधी रात का समय था, तभी अचानक से विंग अपनी नींद से उठा, जिसकी वजह से उसके लिप्स कुछ ऐसी चीज़ से टच किए जो कि बहुत सॉफ्ट थी और प्लम्पी थी। विंग को ऐसा महसूस हुआ जैसे कि वो किसी की बाहों में था और उसे किसी की हॉट ब्रेथ अपने फेस पर महसूस हो रही थी, लेकिन उसकी आंखें थी कि खुली नहीं रही थी। विंग को ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कि वो किसी बहुत ही सॉफ्ट चीज़ पर लेटा हुआ है। तभी उसे याद आया कि अरे वो तो कोल्ड केव में था और वो वांगजी के बगल में बैठा हुआ था, लेकिन यहाँ पर तो कोई सॉफ्ट मैट्रेस नहीं थी जिस पर विंग लेट जाता। उसे ऐसा लगा जैसे कि वो एक सपना देख रहा है। ये ज़रूर एक सपना ही था। विंग ने फिर से अपने लिप्स को उस सॉफ्ट और प्लम्पी जो चीज़ थी उस पर रब किया। उसके फेस पर स्माइल आ गई और फिर उसने अपनी टंग से उस चीज़ को लिक किया। वांगजी अपनी वाइट आंखों से सीधा देख रहा था। वो बहुत स्टिफ हो गया था विंग के एक्शन से, मतलब कोई मूवमेंट नहीं था उसकी बॉडी में। विंग लगातार अपने लिप्स वांगजी के लिप्स से रब कर रहा था और मुस्कुरा रहा था। तभी उसने फाइनली उन लिप्स को बाइट कर लिया और बोला, वाह कितनी स्वीट कैंडी है ना ये। अब तो वांगजी के बर्दाश्त के बाहर हो गया था। उसने अचानक से विंग को नीचे लिटा दिया और उसके ऊपर आ गया। विंग ने अपनी आंखें खोली और उसने वांगजी की ओर देखा और फिर उसने अपनी पोजीशन की ओर देखा। वो शॉक्ड हो गया। उसने वांगजी को अपने से दूर पुश करने की कोशिश करी, पर वांगजी ने उसके दोनों हाथों को उसके सिर के ऊपर पिन कर दिया अपने एक हाथ से।
फिर उसने विंग के लिप्स को अपने थंब से टच किया और फिर उसे किस करना शुरू कर दिया। विंग को समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। क्या वो सपना नहीं देख रहा था अभी अभी, या फिर ये एक सपना नहीं था और एक सच था? और वो सॉफ्ट चीज़ें, क्या क्या ये वांगजी के लिप्स थे? विंग अपने ख्यालों में खोया हुआ था। तभी वो अपने थॉट से बाहर आया, जब धीरे से वांगजी ने उसके लोअर लिप्स पर बाइट कर लिया। विंग अपने माउथ को ओपन नहीं कर रहा था, इसलिए वांगजी ने उसके लोअर लिप पर बाइट कर लिया था। वांगजी ने तभी अपने टंग को इंसर्ट किया और वो विंग को पैशनेटली डीपली किस करने लगा। विंग वांगजी के पकड़ से आज़ाद होने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो अपने आप को बिल्कुल भी इधर उधर मूव ही नहीं कर पा रहा था। वांगजी की बॉडी का पूरा वेट उसके ऊपर जो था। कुछ टाइम बाद विंग उस किस में मेल्ट हो गया और उसने भी वांगजी के उस किस को रिस्पॉन्ड करना शुरू कर दिया। उनके लिप्स एक दूसरे के साथ मूव कर रहे थे। विंग ब्रेथलेस हो गया था। उनका वो केस और ज़्यादा हॉट होता चला गया। विंग हैवीली ब्रीथ कर रहा था और उसका चेस्ट ऊपर नीचे मूव कर रहा था। कुछ देर बाद जब विंग की साँसें कुछ नॉर्मल हुई तो उसने वांगजी को देखा जो अभी भी उसके ऊपर था। तभी उसने वांगजी को अपने से दूर पुश करते हुए कहा, लान वांगजी, ये सब क्या है? तुम कैसे, हाँ मेरे ऊपर से हटो, तुम कितने भारी हो। विंग बहुत ज़्यादा ब्लश कर रहा था क्योंकि उसे वांगजी की बॉडी में जो चेंजेस थे वो महसूस होने लगे। वांगजी भी बहुत ज़्यादा एम्बेरस्ड हो गया था क्योंकि उसे खुद पता था कि उसके साथ क्या हो रहा है। वो विंग के ऊपर से उठ गया और फिर विंग के बगल में जाकर लेट गया। अंधेरे की वजह से वो दोनों एक दूसरे के चेहरों को नहीं देख पा रहे थे। विंग तो बहुत ही ज़्यादा एम्बेरस्ड था। उसने सोचा, हाँ, ये कितना ज़्यादा एम्बेरसिंग है। लानर काका, आपने ये मेरे साथ क्या किया अभी अभी? तभी उसने लड़खड़ाती हुई ज़बान में कहा, वांगजी तुम तुम ठीक तो हो ना? वांगजी ने कुछ भी नहीं कहा। इसके बजाय वो ऊपर उठा और फिर वहाँ से चला गया। वो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड फील कर रहा था, बहुत ज़्यादा पेन में था क्योंकि उसकी बॉडी उसके कंट्रोल में नहीं रह गई थी। तभी विंग ने अपने राइट साइड में खुद को टर्न किया। उसका दिल बहुत तेज़ से धड़क रहा था। उसने अपने लिप्स को बहुत सॉफ्टली टच किया, उसके फेस पर स्माइल आ गई। उसने सोचा, वांगजी के लिप्स कितने ज़्यादा सॉफ्ट थे। तभी उसने कहा, हे वेवुशियन, अपने आप को संभालो, इतना ज़्यादा मत सोचो, अब चुपचाप सो जाओ। विंग अपने आप को कंफर्ट देने की कोशिश कर रहा था और सोने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसे नींद ही नहीं आ रही थी।
कुछ टाइम बाद वांग जी वहाँ पर वापस आ गया जहाँ पर विंग लेटा हुआ था और वो विंग के बगल में बैठ गया। वांग जी उस चीज़ को भुला ही नहीं पा रहा था जो कि अभी कुछ देर पहले हुई थी। वो फिर से विंग को पैशनेटली किस करना चाह रहा था। तभी उसने अपना सिर ना में हिलाया और उसने मेडिटेशन शुरू कर दिया ताकि वो अपने इन वाइल्ड थॉट्स को कुछ देर के लिए या कुछ टाइम के लिए अपने से दूर कर सके। कुछ टाइम बाद तभी वांग जी को एक आवाज़ सुनाई दी। ऐसा लगा जैसे कि वहाँ पर एक दीवार जो थी वो ओपन हो गई हो। वांग जी को ऐसा महसूस हुआ कि शायद हमें बाहर रास्ता, बाहर जाने का रास्ता मिल गया हो। वांग जी ने विंग को उठाने की कोशिश करी। उसने विंग का नाम कई बार बुलाया, लेकिन विंग ने कोई रिस्पांस नहीं दिया। तभी वांग जी ने विंग को हिलाना शुरू कर दिया ताकि वो नींद से जाग जाए। विंग वांग जी को अपने से दूर पुश करने की कोशिश कर रहा था और एक बार तो उसने वांग जी को स्लैप भी कर दिया और बोला, मॉन्स्टर, दूर हट जाओ मुझसे। वांग जी ये सुनकर शॉक्ड हो गया था। उसे समझ में नहीं आया कि अब वो कैसे विंग को उठाया। तभी वो तेज़ आवाज़ में बोला, वे वुशियन, अगर तुम अभी कभी नहीं उठे तो मैं तुम्हें किस कर लूँगा और बहुत हार्शली, तुम सांस तक नहीं ले पाओगे। इतनी तेज़ आवाज़ सुनकर विंग अचानक से हड़बड़ा कर उठ गया। उसने वांग जी की ओर देखा, वो काफ़ी शॉक्ड था। विंग ने वांग जी को देखते हुए कहा, वो शॉकिंग वे में कहा, ला, लाना काका, अभी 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 आपने मुझसे क्या कहा? मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा है। और वो हंसने लगा। वो बोला, ये तो एस्टीम्ड मतलब सम्मानित सेकंड प्रिंस हैं, सेकंड प्रिंस लैन हैं जो कि मेरे इस शेमलेस टॉकिंग के इफ़ेक्ट में आ गए हैं। ये कहकर विंग हंसने लगा। वांग जी खुद से शॉक्ड था कि अभी अभी उसने क्या बोल दिया। वो बहुत ज़्यादा एम्बेरस हो गया। विंग लगातार हंसता ही चला जा रहा था, उसे बहुत ज़्यादा हँसी आ रही थी। वांग जी को, वांग जी ने दोबारा एक पल के लिए भी नहीं सोचा। उसने विंग को विंग की तरफ़ धक्का दे दिया, उसके ऊपर आ गया और फिर उसने विंग को हार्शली किस करना शुरू कर दिया। विंग के देखकर शॉक्ड हो गया, उसे समझ में नहीं आया, वो मतलब कुछ समझ ही नहीं पाया। वांग जी का वो पैशनेट किस विंग को उसके सेंसेस से मतलब पूरी तरह से उसके होशो आवाज़ गंवाने के लिए काफ़ी था। वांग जी ने विंग के लिप्स पर किस कर लिया और फिर जिसकी वजह से विंग के लिप्स स्वैलन हो गए। वांग जी हैवीली ब्रीथ कर रहा था, वो विंग की ओर अपनी वाइट आँखों से देख रहा था। विंग ने वांग जी की ओर देखते हुए सोचा, मैं सच में वांग जी को उसकी गोल्डन आइज़ के साथ देखना चाहता हूँ, वो कितना ज़्यादा हॉट दिखेगा ना। तभी उसने अपना सिर ना में हिलाया। उसने वांग जी को अपने से दूर पुश करने की कोशिश करी पर वैसा नहीं कर पाया। विंग ने कहा, अरे काका, मेरे ऊपर से हट जाइए, क्या आप मुझे अपने नीचे दबाकर मार डालना चाहते हो? आप बहुत ज़्यादा हैवी हो। वांग जी अपने सेंसेस में वापस आया और वो विंग के ऊपर से उठा उठ गया।
विंग बैठा और उसने उस डायरेक्शन की ओर देखा जिधर से लाइट आ रही थी। विंग ने उठते हुए कहा, आर काका, मुझे लगता है कि हमें रास्ता मिल गया है, चलिए हम चलते हैं। वांगजी ने अपना सिर हाँ में हिलाया, उसके ईयर्स और नेक रेड हो गए थे। विंग और वांगजी उस डायरेक्शन में जाने लगे जिधर से वो लाइट आ रही थी। वहाँ पर एक दीवार थी जिसमें एक छोटा सा दराज टाइप का था। विंग खुशी से बोला, आर गागा, हमें बाहर का रास्ता मिल गया है, चलिए ना हम चलते हैं। अच्छा एक मिनट रुकिए, मुझे उन बनीज को तो इस गुफा से बाहर ले चलने दीजिए ना। विंग और वांगजी उस कोल्ड केव से बाहर आ गए। बाहर आने के बाद उस दीवार में जो दराज थी ना वो क्लोज हो गई। विंग ने अपने हाथों को फैलाते हुए यानी कि अंगड़ाई लेते हुए कहा, फाइनली हम बाहर आ ही गए। तभी विंग की आंखें लाशिचन और कुछ डिसिपल्स पर पड़ी जो उनकी तरफ उस डायरेक्शन में आ रहे थे। विंग बोला, आर काका, शिचन काका यहाँ पर पहुँच चुके हैं। शिचन और वो डिसिपल्स विंग और वांगजी के करीब आए। शिचन ने चिंतित होते हुए पूछा, वांगजी, वेवुशियन? विंग और वांगजी ने शिचन को बो किया। शिचन ने अपने डिसिपल्स को इशारे से वहाँ से जाने के लिए कहा। डिसिपल्स वहाँ से जाने ही वाले थे कि तभी वांगजी ने उन्हें रोक दिया। वांगजी बोला, इन बनीज को ले जाओ उस पहाड़ पर जो कि पीछे है। शिचन ने नोटिस किया कि वो बनीज विंग के पैरों के इर्द गिर्द थे। डिसिपल्स ने वो किया, उन्होंने उन बनीज को अपने साथ लिया और फिर वहाँ से चले गए। शिचन ने वांगजी और विंग की ओर देखते हुए कहा, वांगजी, वेवुशियन, तुम दोनों कहाँ थे? हम तुम्हें दो दिन से ढूंढ रहे थे। विंग के सुनकर शॉक्ड हो गया। विंग ने कहा, क्या दो दिन? अभी हम, लेकिन क्या हम अभी कल ही इस तो इस कोल्ड केव में नहीं कैद हो गए थे? शिचन ने कंफ्यूज्ड वे में कहा, कोल्ड केव? वांगजी ने बोला, हाँ ब्रदर, हम कोल्ड केव में थे। वांगजी ने कहा, विंग, कोल्ड केव में टाइम बहुत धीरे धीरे बीतता है, इसकी वजह से तुम्हें लग रहा था कि हम वहाँ पर सिर्फ एक दिन के लिए ही थे। विंग ने अपना सिर हाँ में लाते हुए कहा कि अच्छा। शिचन ने कहा, अंकल तुम दोनों के लिए बहुत ज़्यादा चिंतित है चिंतित थे, अब हमें वापस चलना चाहिए। विंग ने कहा, हाँ हाँ, हमें ज़रूर वापस चलना चाहिए। और फिर वो पैलेस की ओर निकल गए। इधर शाओ रोंग जो कि ईवल लेडी थी, वो एक डार्क रूम में बैठी हुई थी और तभी उसके सामने वो ब्लैक सोल अपीयर हुआ। ब्लैक सोल ने कहा, माई लेडी, वे वुशियन वापस आ चुका है, मैं उसे फॉलो नहीं कर पाया, शायद वो किसी सेक्रेट जगह पर चला गया था इसी वजह से। शाओ रोंग बोली, हाँ अब वो वापस आ चुका है, अब हमें अपना प्लान कैरी करना है, अब वक्त आ चुका है।
वे वुशियन के कोर को को क्रश करने का। और ये कहकर वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। ब्लैक सोल ने स्मर्क किया। शाओ रोंग ने एक लेटर वेन रोहान को भेजा कि अब उन्हें उनका प्लान प्लान के अनुसार काम करना है। इधर वेन क्लैन में वेन रोहान को वो लेटर मिला। वो बहुत इविलिश तरीके से स्मर्क करते हुए स्मर्क करने लगा और फिर वो वहाँ से चला गया। उसने अपने डार्क गार्ड्स को इशारे से कहा, कुछ करने के लिए कहा। तो डार्क जो डार्क गार्ड्स थे वो वेन रोहान के इशारे को समझ गए। वांगजी और विंग लानचिरन के सामने यांशी में बैठे हुए थे। यांशी मतलब लानचिरन का जो स्टडी रूम था। लानचिरन उस नाइफ को पकड़े हुए थे जिस जो लान ई ने वांगजी को दी थी। लानचिरन उस ब्लैक और रेड स्टोन को देखकर काफ़ी मेस्मराइज्ड हो गए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली लानचिरन उसे टच नहीं कर सकते थे। ऐसा लगा जैसे कि उस स्टोन ने विंग को अपना मास्टर मान लिया था और वो किसी और को उसे टच नहीं करने देता। लानचिरन ने वो नाइफ वांगजी को वापस दे दी और कहा, इसका बहुत अच्छे से ध्यान रखना और किसी को भी इस बारे में पता नहीं चलना चाहिए कि ये तुम्हारे पास है। उस डेट तक तो बिल्कुल भी नहीं। वांगजी को पता था कि उसके अंकल क्या कहना चाह रहे हैं। उसने अपना सिर हाँ में हिलाया। लानचिरन ने विंग से भी कहा, इस स्टोन को बहुत अच्छे से अपने पास संभाल कर रखना और इसे बिल्कुल ही मत खोना। और फिर वो बोले, अब तुम दोनों जाकर रेस्ट कर लो। वांगजी और विंग ने हाँ में अपना सिर हिलाया और फिर वो दोनों वहाँ से चले गए। लाचिरन ने गहरी सांस ली। वो कुछ अच्छा होने की उम्मीद कर रहे थे। कुछ टाइम बीत गया। शाम का समय था। लानचिरन, शिचन, वांगजी और विंग चाय पी रहे थे। शिचन ने विंग से कहा कि वो दोनों कोल्ड केव में कैसे पहुँच गए और फिर वो बाहर कैसे निकले। विंग ने उन्हें सब कुछ बता दिया कि कैसे वो दोनों कोल्ड केव में पहुँचे, वो कैसे लानी से मिले और लानी ने उन्हें क्या कहा, क्या दिया और फिर लानी कैसे वहाँ से डिसअपियर हो गई। मतलब उसने के सब उसने सब कुछ बता दिया जो भी जैसा हुआ था। विंग उस बारे में सोचकर ब्लश कर रहा था जो कि उस कोल्ड केव में हुआ था, लेकिन उसने ये पार्ट नहीं बताया और उसने बनीस के बारे में भी लानशिरन को नहीं बताया। विंग ने कहा, मॉर्निंग में जब वो उठे तो अचानक से मतलब चमत्कारिक तौर पर उस वॉल में एक दराज उत्पन्न हो गई जिससे वो जिससे उन्हें पत, जिससे उन्हें पता चला कि बाहर जाने का रास्ता उन्हें मिल चुका है। विंग अपनी नज़र नीचे किए हुए था क्योंकि उसके गाल लाल पड़ चुके थे और वो नहीं चाहता था कि कोई भी चीज़ नोटिस करे।
कुछ टाइम बाद अचानक से वहाँ पर एक सोल्जर आया। लांचरन बोले, क्या हुआ? शिचन और विंग भी उस सोल्जर को देखने लगे। सोल्जर बोले, grand master Lan dead army ने ईलिंग टाउन पर अटैक कर दिया है और वो बहुत बड़ी आर्मी है और वो अदर टाउन्स पर भी अटैक कर सकते हैं। लांचिरन और बाकी के जितने लोग भी मौजूद थे वहाँ पे सब वो चिंतित हो गए। शिचन ने कहा, हमारे सोल्जर्स को तैयार करो, हम अभी के अभी ईलिंग के लिए निकलेंगे। सोल्जर ने वो किया और फिर वो वहाँ से चला गया। लांचिचन और चिरन उठ गए, वो वहाँ से बाहर चले गए। वांगजी और विंग भी वांगजी और विंग भी उठ गए। विंग ने कहा, मैं भी जाना चाहता हूँ। तो वांगजी ने स्ट्रिक्ट वे में कहा, विंग तुम नहीं जा सकते हो, यहाँ पर रहो, वहाँ खतरा है। विंग ने कहा, लेकिन मैं मदद करना चाहता हूँ। वांगजी ने फिर स्ट्रिक्ट वे में कहा, चुप रहो, दोबारा मुझसे इस मैटर के बारे में बात मत करना, मैं बिल्कुल खिलाफ हूँ इस चीज़ के कि तुम बाहर जाओ यहाँ से। वांग जी गुस्से में वहाँ से चला गया। विंग ने अपनी आंखें रोल करते हुए कहा, हाँ क्या है? और फिर वो भी वहाँ से गुस्से में चला गया। वांग जी और विंग अपने रूम में थे। विंग को सिचन से एक मैसेज मिला कि डेड आर्मी बढ़ती चली जा रही थी और सिचुएशन उनके कंट्रोल में नहीं थी। जो अदर सेक्ट्स के कल्टीवेटर्स थे वो भी लड़ रहे थे, लेकिन कोई मतलब उन्हें प्रोग्रेस नहीं मिल रही थी। वांग जी ने चिंतित होते हुए कहा कि वो जाना चाहता था, लेकिन शिचन ने उसे बिल्कुल मना कर दिया जाने के लिए। इधर दूसरे साइड पर विंग भी मदद करने के लिए जाना चाहता था। तभी उसने डिसाइड किया और कि वो चुपचाप वहाँ से निकल जाएगा जब सब कोई सोया होगा। वांगजी और विंग बेड पर लेटे हुए थे, एक दूसरे से थोड़ी थोड़ी दूरी पर, लेकिन उन दोनों को ही नींद नहीं आ रही थी। वो सोच रहे थे कि जल्द से जल्द ही सिचुएशन उनके कंट्रोल में आ जाए। आधी रात का समय था। विंग ने अपनी आंखें खोली। उसने वांगजी की ओर देखा जो कि आंखें बंद करके लेटा हुआ था। कुछ देर तक तो विंग मूव नहीं किया। उसने वांगजी को ऐसे ही देखा, लेकिन जब वो इस बात से सेटिस्फाई हो गया कि वांगजी अब नहीं उठेगा, तो वो चुपचाप धीरे से बेड से उठा। उसने ब्लैक रोब्स पहनी और उसने अपने मुंह को एक बड़े से क्लॉथ से छुपा लिया और फिर उसने अपनी सोर्ड, जिसका नाम था सुई बियान, उसे निकाला। उसने वांगजी की ओर एक बार देखा और फिर वो जिंगशी से बाहर चला गया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली विंग अपने साथ वो स्टोन ले जाना भूल गया था। विंग बहुत मुश्किल से पैलेस से विंग बहुत मुश्किल से उस पैलेस से बाहर निकल पाया था। वो पैलेस के बाहर खड़ा हुआ था और मुस्कुरा रहा था। वो आगे बढ़ने ही वाला था, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाया। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कि कोई इनविजिबल फोर्स उसे जाने से रोक रही हो। विंग ने आगे जाना स्टॉप कर दिया और तभी उसने एक आवाज़ सुनी। वो आवाज़ बोली, वे वो श्यान मत जाओ, ये एक ट्रैप है जो कि तुम्हारे लिए रखा बनाया गया है, बेवकूफ़ी मत करो, रुक जाओ और वापस चले जाओ। विंग ने अपने इर्द गिर्द देखा कि आखिरकार ये आवाज़ किसकी थी, लेकिन कोई भी उसे नहीं दिख रहा था। विंग ने उस आवाज़ को इग्नोर किया जो कि बार बार उसे वहाँ से जाने के लिए रोक रही थी। विंग ने आगे बढ़ने की कोशिश करी ज़बरदस्ती, लेकिन उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कि कोई डार्क मैजिक उसके माइंड को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा हो और उसे बुला रहा हो। विंग ने उस आवाज़ को इग्नोर कर दिया। ब्लैक स्मोक ने उसे चारों ओर से घेर लिया और फिर विंग वहाँ से गायब हो गया। तभी वहाँ पर एक वाइट बनी आया जो कि झाड़ियों में छुपा हुआ था। उसके फेस के एक्सप्रेशंस काफ़ी अच्छे, ज़्यादा अच्छे नहीं थे। वाइट बनी बोला, ईवल फोर्स वे वुशान से जीत नहीं पाएगी, लेकिन वो स्टोन कहाँ पर है? फिर वो वाइट बनी वहाँ से चला गया। जब वो वाइट बनी वहाँ से चला गया तो वो ब्लैक सोल वहाँ पे अपीयर हुई और उसके हाथ में वो छोटी सी बॉटल थी जिसमें वो वाइट लिक्विड थी। ब्लैक सोल स्मक करने लगी और फिर वो वहाँ से गायब होते हुए बोली, पहला मिशन कंप्लीट हो चुका है।